Update sponsored by Ashish Tech Skills ATS Rewa, number one coding institute in Rewa. Address first floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं विवेक। साल के अंत में Madhya Pradesh में विधानसभा के चुनाव हैं और उस चुनाव के पहले बीजेपी को बागी नेताओं का डर सताने लगा है, क्योंकि साल 2018 के विधानसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी को जो गलतियां हुई थी अब उसे वह दोहराना नहीं चाह रही। इसलिए क्योंकि पार्टी हर सीट में अब पूरी तरह समीकरण के हिसाब से आगे के कदम उठा रही है और तैयारियों में लगी हुई है। पहली कोशिश जो है भारतीय जनता पार्टी की कि असंतुष्ट नेताओं को मनाया जाए। पार्टी ने जिन्हें निष्कासित किया है उनकी घर वापसी के अभियान भी चलाए जा रहे हैं। और इसके अलावा अगर बात करें तो प्रदेश में उन तमाम बागी नेताओं से बात की जा रही है जो काफ़ी दिनों से भारतीय जनता पार्टी या कहें कि प्रदेश आला कमान या जिले में नाराज चल रहे हैं। अभी हाल ही में जो घर वापसी हुई है उसमें प्रीतम सिंह लोधी, जिन्होंने ब्राह्मण समाज को लेकर टिप्पणी की थी, जिसका विरोध भी काफ़ी हुआ था, इसके बाद पार्टी ने निष्कासित किया था। प्रीतम सिंह लोधी जिस तरह की से शक्ति प्रदर्शन शुरू किया था, उसके बाद बीजेपी ने उनकी अब घर वापसी की थी। इसके अलावा हाल ही में सिद्धार्थ मलैया, दमोह से पूर्व मंत्री जयंत मलैया के बेटे, दमोह उपचुनाव के दौरान भीतरघात का आरोप लगा था सिद्धार्थ मलैया पर। राहुल लोधी के शिकायत के बाद, राहुल सिंह लोधी जो वहां के उम्मीदवार थे, उनकी शिकायत के बाद उनको पार्टी से निष्कासित किया गया है और अब ऐन वक्त पर चुनाव के पहले सिद्धार्थ मलैया की घर वापसी हो गई है। इस तरह भारतीय जनता पार्टी उन तमाम नेताओं को मनाने की कोशिश में है जो पार्टी के से मन ही मन नाराज चल रहे हैं, क्योंकि साल 2018 के विधानसभा चुनाव में तकरीबन डेढ़ दर्जन सीटों पर भाजपा नेताओं की गुटबाजी और अंदरूनी कलह के कारण और भीतरघात के कारण हार का सामना करना पड़ा था। पुरानी गलतियों से अब सबक लेते हुए भारतीय जनता पार्टी इस बार किसी भी तरह से वह मौका नहीं छोड़ना चाहती जहां से उसे गलतियों का सामना करना पड़े। इस प्रकार Madhya Pradesh में, क्योंकि Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव के अब महज छः महीने ही बचे हुए हैं, उससे पहले भाजपा असंतुष्ट और बागी नेताओं को साधने में जुट गई है। पार्टी एक खास रणनीति के तहत निष्कासित नेताओं की घर वापसी कर रही है। बीजेपी ने कई कार्यवाही नगरीय निकाय चुनाव के दौरान भी की थी और अब पार्टी उन लोगों को भी घर वापसी कराने की तैयारी में है जो नगरीय निकाय चुनाव में जिनका निष्कासन हुआ था। एक निश्चित रणनीति के तहत यह पूरी तैयारी Madhya Pradesh में चल रही है। साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं, उससे पहले भाजपा लगातार फेरबदल में भी लगी हुई है और नई नियुक्तियां की जा रही है, नाराज नेताओं को मनाने की कोशिश की जा रही है और यहाँ तक कि अंदरूनी कलह को समाप्त करने के लिए तमाम नेताओं की ड्यूटी लगा दी गई है। तमाम नेताओं को जिले दे दिए गए हैं कि आपको इस जिले में अंदरूनी कलह को दूर करना है, मतभेद को दूर करना। हालांकि मतभेद की बात सबसे ज़्यादा चंबल इलाके से निकल कर आ रही है, ग्वालियर इलाके से, क्योंकि सिंधिया के बीजेपी में शामिल होने के बाद वो तमाम चीज़ें सामने आने लगी, जो पुराने कार्यकर्ता थे वो कहीं ना कहीं नाराज़ चल रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी अब तमाम उन नेताओं को जो लंबे समय से नाराज़ चल रहे हैं उनको मनाने की तैयारी में है।
Update sponsored by Ashish Tech Skills, ATS Rewa, number one coding institute in Rewa. Address first floor, Rama Govind Palace, Rewa.